Well Hello Friends, कैसे हैं आप लोग? Friends जैसे कि आप सभी लोग जानता हैं कि Samsung ने अपना Most Aveted Flexive Smartphone Galaxy S10 को कल San Francisco के अंदर में लौज कर दिया है Friends यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि आखिरी इस phone के अंदर क्या-क्या specification company की तरफ से दी गई अगर आपने इसके वारे में नहीं जानते तो बने रही है मेरे साथ मैं आपसे शेयर करूँगा वो हर एक बाते जो company ने इस phone के अंदर में दी गई है Friends मैं नाम है चंदन जा और आप इस वक देखने जा टेक्नो Friends सबसे पहले तो मैं आपसे यह बताना चाहूँगा कि company ने यहाँ पे तीन phone जो है वो launch हिया है एक तो launch किया है Samsung Galaxy S10e एक है Samsung Galaxy S10 और तीसरा जो है Samsung Galaxy S10 Plus यहाँ पे मैं आपसे especially बात करने वाला हूँ Samsung Galaxy S10 के वारे में friends यहाँ पे जो है company की तरफ से वहाँ पे जो launch यहाँ है वो है 1.99 US dollar price point पे वहाँ पे launch करी गई है बट इंडिया का अंदर में किस price point पे यह launch होगा कब launch होगा यह especially company की तरफ से जो है वो कोई भी जो है यहाँ पे जानकारी नहीं मिली है बर जहां तक मैं मानता हूँ वो यह की 63,999 से लेके 64,999 के बीच में जो है इसकी pricing start हो सकती है इंडिया के अंदर friends अब मैं आपसे पहले बात करूँगा कि इसका जो build quality है इसकी जो look है इसका जो display वो कैसा दियागा है friends तो यहाँ पर आप सबसे पहले आपके सामने आ जाता है एक 6.1 इंच का quad HD curved dynamic MOLED screen friends यहाँ friends company इसको जो है infinity O display के भी बुलाता है Samsung की तरस से कहा जाता है friends यहाँ पर आपको मिल जाता है एक खास technology वो है HDR10 plus को यह support करता है friends यानि कि आपके पास कोई ऐसा video या content है जो कि HDR10 का है तो आपको काफी अच्छा color accuracy, color depth के साथ में आपको यहाँ पर दिखने को मिल जाता है यहाँ पर मैं आपको यह बताना जाना चाहता हूँ कि market के अंदर में इस वक्त HDR10 content जो है काफी कम मौजूद है बट इन feature में काफी जादा आएगा तो आपको यह feature काफी काम आने वाला है आपको इन feature में friends उसको 42% तक जो है reduce किया गया है ताकि यह उन लोगों के लिए फाइड़मंद है जो काफी time तक जो है रात के वक्त में वीडियो देखते रहते हैं या कुछ काम अपने mobile पे करते रहते हैं कि यहाँ पे आपको display के ऊपर जो है Corning Gorilla Glass 6 की protection के साथ में आता है friends यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है bottom में आप देखेंगे तो on screen fingerprint scanner मिल जाता है जी हाँ friends पहले company के तब से back side में आता था अब यहाँ पे आपको on screen सामने के side में ही मिल जाता है fingerprint scanner जो की एक काफी खास technology से less है वो है ultra sonic pulses की through जो है यह आपके fingers के जो लकीरे हैं उसको 3D में जो है scan करता है और phone के अंदर किसी safe जगर पे उसको store रखता है ताकि सिर्फ और सिर्फ आप ही अपने phone को access कर पा है यह काफी अच्छा feature दिया गया है इससे काफी ज़्यादा responsive हो जाता है आपका और काफी जल्दी जो है lock जो है फॉन जो है unlock भी होता है friends तो यह भी काफी खास feature इसके अंदर दिया गया है friends साथ के साथ इसके screen की brightness की मैं अगर बात करूँ friends तो यहाँ पर इसकी brightness दी गई है वो भी काफी ज़्यादा दी गई है यहाँ पर आपको मिल जाता है 1200 Nets की brightness यानि कि आप अगर काफी bright sunlight में अगर phone को ले जाते है तो आपको brightness की यहाँ पर कोई issue नहीं होने वाली काफी अच आपको मिल जाता है hybrid SIM slot और दूसरे साइड आपको मिल जाता है आपको volume rocker button friends एक और button मिलता है जो किसी टाइप का Samsung का जो है आपके जो assistant है उसको जो है support करता है साथ में आप नीची की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको नीची की साइड में मिल जाता है studio speaker Samsung की खास sound quality यह produce करता है साथ के साथ में आपको मिल जाता है speaker के अंदर में Dolby Atmos का support friends तो audio के department में मुझे लगता है कि Dolby Atmos को support करता है और studio speaker है तो काफी अच्छा response मिलने वाला है साथ के साथ में आपको नीचे मिल जाता है USB type C port और सबसे खास बात में आपको बताना चाहूंगा क यहां पर Samsung ने आपको दिया है 3.5 mm का audio jack यानि कि आपको यहां पर कोई भी compromise नहीं किया गया है Samsung की तरब से दूसरे brand आप देखेंगे तो दूसरे brand के जो flagship smartphones है वहां पर आपका 3.5 mm की jack को हटा दिया गया है बट Samsung ने continue रखा है तो यह बहुत ही अच्छा काम किया है Samsung की जो की काफी अच्छा feature दिया गया है अब मैं आपकी जो बताता हूं वो आ जाते हैं हम इसके camera के उपर इसकी जो camera है उसका क्या-क्या feature दिया है तो यहां पर front में अगर आप camera की बात करो तो in display जो है आपको single एक camera मिलता है जो की आपको मिल जाता है 10 megapixel का autofocus आपका f1.9 aperture के साथ में मिलता है साथ के साथ में इसमें dual fixer sensor का use किया गया है इस camera की खास बात है और आपको एक बता हूं तो यह आपका 4K video को record कर सकता है तो यह भी काफी खास बात है friends अब मैं आपसे बात करता हूं इसका जो back की camera है वो यहां पर आपको back में आपको मिल जाता है total team camera friends पहल में अगर दूसरे camera की बात करूं तो यह आपको मिल जाता है friends 12 megapixel का autofocus f1.5 and f2.4 aperture के साथ में जी हां friends इसमें आपसे यहां पर यह आपको काफी ज़्यादा फाइदा पोचाने वाला है जब आप मालीजे बाहर आउड़ोर में photo click करते हैं तो आपका 2.4 aperture होनी के वेरे से का साथ के साथ में आपके अगर low light में या रात के वक्त में या अंधिरे में कहीं पर आप photo click करते हैं तो f1.5 aperture होनी के वेरे से काफी ज़्यादा light जो है आपके sensor को hit करता है जिसके वेरे से काफी अच्छा और bright खिला हुआ जो है पिक आपके सामने में आ जाता है friends तो यह काफ fix focus है और 16 megapixel का ultra wide जो है आपको मिल जाता है f2.2 aperture के साथ में friends इसकी other future की बात करूँ camera की तो यहां पर आपको मिल जाता है आपको 4K HDR 10 video recording का जो है support मिल जाता है इसके अंदर में friends बट मैं आपको बता देना चाहता हूं कि 4K HDR 10 video recording इस वक्त इस वक्त बेटा वर्जन में है या यहां पर आप से मैं बात करना चाहूंगा इसकी battery life के बारे में friends तो यहां पर battery जो company के तरफ से दी गई है वो दी गई है 3400 मा की battery friends यहां पर आपको सुनने में तो काफी कम लेगा 3400 मा की battery बट जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Samsung आपने RAM management और battery power management में काफी ज्यादा अच्छ है तो यहां पर आपको कम से कम मुझे लगता है कि 3400 मा का होने के बावजिट भी जो है या आपको एक दिन का battery backup दे देगा इसके अंदर एक और फूचर दिया गया है वो है power share का feature यानि कि आपका QI certified कोई भी device हो या फिर Samsung के कुछ ऐसे devices जैसे कि आपका smart watch हो गया और आपका जो है क्या करते हैं इसका जो earbuds हो गया है इसको जो है आप अपने phone से ही जो है चार्ज कर सकते हैं slightly आप phone के ऊपर रखते हैं back side में तो यह चार्ज हो जाता है साथ के साथ मैं यह phone जो है आपका fast charging 2.0 को support करता है जो कि tune up किया गया है आपका तो battery department में भी यह जो है काफी ज्यादा अच्छा मुझे लग रहा है on paper friends इसके साथ में मैं आपसे बात करूँ कि इसके अंदर जो और जो feature दिया गया है उसके बार में तो friends इसके यहाँ पर आपको जो है मैं बताना चाहूंगा कि heating में जो है company के तरफ से एक type का जो है इस phone के अंदर में जो है वह vapor chamber यूज किया गया है जो कि phone को heat नहीं होने देता जब आप काफी heavy gaming कर रहे होते हैं तो यह vapor chamber आपके phone को cool करने में काफी आपको मदद कर आता है friends other future में आपको बात करूँ तो इसके अंदर जो है company के तरफ से snapdragon 855 के साथ में वहाँ पे launch किया गया है बट इंडिया के अंदर में जैसे कि आप जानते हैं कि इंडिया के अंद water resistant काफी अच्छा होने वाला है साथ के साथ में dust resistant भी काफी अच्छा मिलने वाला है इस phone की overall weight की बात करूं friends तो यहाँ पे मिल जाता है आपको 157 gram का overall weight इस phone का but मैं सुनने में आ रहा है कि जो weight distribution है इस phone का वो काफी अच्छा रखा गया है यानि कि आपके हाथ में जो है यह मिल जाता है friends यहाँ पर मैं आप से specifically बात करना चाहूंगा friends की जो इसके अंदर variant आते हैं वो दो variant के साथ में आ जाता है एक आ जाता है 8GB RAM और 108GB storage के साथ में और दूसरा जो आ जाता है वो 8GB RAM और 512GB storage के साथ में friends तो यहाँ पर pricing जो है दोनों की अलग-अलग हो सकती है friends त तो है attractive phone लग रहा है friends लेकिन real world में क्या performance मिलने वाली है आपको वो तो तभी पता चलेगा जब phone इंडिया कंदर launch होगा और लोगों के हातों में आएगा friends तो इंतियार करते हैं इंडिया में launch होने का हमें पता चले कि क्या price point पे इंडिया में launch होगा और मतलब कि कर तक launch होन अन्य वीडियो में आज से दुबारा मुलाकात होगी तब तक के लिए thank you take care and bye bye